हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज हम वीडियो पर Florina tablet के बारे में बात करते हैं, जिसका इस्तेमाल गर्भ निरोधक यानी गर्भावस्था रोकने और पीरियड में होने वाली अनियमितता के इलाज में किया जाता है। यह शुक्राणु द्वारा अंडे रिलीज़ करने और उसके निषेचन को रोकने में मदद करता है। Florina tablet को भोजन के साथ या इसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे एक नियत समय पर लें। इसे आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए। आपको अपने पीरियड के पहले दिन गोली लेनी होगी और इसे पूरे एक महीने तक लेते रहना चाहिए। पैक ख़त्म हो जाने के बाद नए से शुरू करें। अगर खुराक लेने के चार घंटों के भीतर उल्टी हो जाती है तो दूसरी गोली लें। यदि आपकी खुराक खुराक छूट गई है तो आपको खुराक लेने में बारह घंटे की देरी हो रही है तो दो दिनों तक इंटर कोर्स के दौरान कॉन्डोम का इस्तेमाल करें। और मिचली आना, सिर दर्द, कब्ज, थकान और स्तन में दर्द इस दवा के आमतौर पर देखे जाने वाले साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएँ और उन्हें कम करने के लिए या रोकने के तरीके हो सकते हैं। मासिक पीरियड या मिस्ड पीरियड के बीच आपको स्पॉटिंग या रक्तस्राव का अनुभव हो सकता है। अगर यह अक्सर या लंबे समय तक बना रहता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। अगर आपको अपने अंगों में सूजन और दर्द, सांस लेने में तकलीफ, सीने में दर्द जैसे लक्षण दिखाई दे तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएँ, क्योंकि यह रक्त के थक्के का संकेत हो सकता है। साथ ही इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएँ कि अगर आप ध्रुम धूम्रपान करते हैं और 35 से अधिक हैं या यदि आपको कभी हार्ट अटैक पड़ा है या गर्भाशय गर्भाशय ग्रीवा या वजाइना का कैंसर है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को प्र, कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। साथ ही अगर आप पहले से गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो यह दवा न लें। तो फ्रेंड, इस तरह से Florina tablet एक गर्भ निरोधक दवा है जो आपको बहुत बहुत से तरीक़ों से गर्भवती होने से रोकती है। सबसे पहले यह आपके अंडाशय से एक अंडे को निकलने से रोकता है और दूसरा यह आपके सर्विक्स में द्रव्य यानी म्यूकस को गाढ़ा बनाता है, जिससे शुक्राणुओं का गर्भ में प्रवेश करना अधिक जटिल कठिन हो जाता है। इसके अतिरिक्त यह आपके गर्भाशय के अस्तर को मोटा होने से रोकता है और अंडों के विकास के लिए इसे प्रतिकूल बनाता है। Florina tablet सही तरीके से इस्तेमाल किए जाने पर गर्भ निरोधक के लिए एक विश्वसनीय और सुरक्षित तरीका है। इस बात का ध्यान रखें कि दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो फ्रेंड, इस तरह से डॉक्टर आपको गर्भावस्था की रोकथाम के लिए फ्लो, Florina tablet लेने की सलाह दे सकते हैं और इसके कारण माहवारी में होने वाली ब्लीडिंग हल्की और कम दर्दनाक हो स, हो जाती है तथा माहवारी अधिक नियमित हो जाती है।
अपनी दवा को रोज़ एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा और आपको मासिक पीरियड या मिस्ड पीरियड के बीच स्पॉटिंग या ब्लीडिंग जैसी मासिक धर्म की अनियमितताएँ हो सकती हैं। यदि यह बना रहता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें।